हेलो फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों अगर आप पहली बार माता पिता बन रहे हैं तो जाहिर से बात है बहुत जादा खुश और साहित होंगे वहीं दूसरी और आपके मन में कई ऐसे सवाल उठ रहे होंगे जो आपको परिशान कर रहे होंगे जी हाँ अकसर पहली बार बने पेरेंट्स इस बात को लेकर चिंतित रहते हैं कि अपने नन्य मुन्ने के लिए क्या करें और कैसे करें ताकि उनकी सबी जरूरत पूरी हो सके ऐसे में पहली बार पेरेंट्स बनने वाले पती और पत्ती दोनों को ही मुश्किलों का सामना करना पड़ता है उनके लिए ये एकदम नया अनुबाव होता है फिर भी एक अच्छे और जिम्मेदार माता-पिता होने के नाते वे अपने बच्चे के लिए बैस्ची ही करना चाते है खेर अभ्यास और अनुबाव दोनों ऐसी चीज है जिससे आप सब कुछ बड़े ही असानी से सीख सकते है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने नन्य मुनने के लिए क्या जरूरी समान ले सकते है और आप उनकी केर कैसे कर सकते है और इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप से एक रिक्वेस्ट है अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्स्राइब कर लीजी तो चलिए जानते हैं नमबर एक फीडिंग स्तनपान कराने वाली महिलाओं को किसी भी उपकरण की जरूरत नहीं होती है हलाकि कुछ चीजे ऐसी भी होती है जो सभी माताओं के लिए बेहत मददगार होती है जैसी कि बच्चो को दूद पिलाने के बाद उन्हें ड़कार दिलाना जरूरी होता है कई बार ड़कार दिलाते वक बच्चे मुझ से थोड़ा सा दूद बाहर निकाल देते हैं ऐसे में ड़कार दिलाते समय एक कपड़ा आपके साथ जरूर होना चाहिए ताकि आपके या फिर आपके बच्चे के कपड़े खराब ना हो सके नमबर दो नहलाना बच्चो को नहलाने के लिए बेबी टब का इस्तिमाल जरूर करें और साथी बेबी साबू और शैंपू का इस्तिमाल भी जरूर करें नहलाने से पहले मालिश के लिए पालों के लिए तेल, शावर कैप, नरम मुलायम तोलिये, नरम दातों वाली कंगी, नमबर तीन, स्लीपिंग अगर आप अपने बच्चे के साथ सूते हैं, तो एक बड़िया सा गद्दा, जो ज़्यादा हाट ना हो, बहुत ही सौफ्ट होना चाहिए ऐसे में, बच्चे के चादर के नीचे, हलके कंबल का इस्तमाल भी जरूर करें, ऐसी ही अन्य चीज़े, जो आपके बच्चे के लिए जरूरी हैं, उन चीज़ों का ज़्यादातर इस्तमाल करें, ऐसा करने से, आप अपने बच्चे की केर, ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं तो दूस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो उमीद करती हूं मेरी ये जानकारी आपको पसंद आई होगी इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें फिर मिलूंगी एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए ट कि पंट बढवा